Hi everyone welcome back to my channel तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी अपने मॉक टेस्ट के स्कोर और आज जो मैं शेयर कर रही हूँ स्कोर ये एसबीआई क्लर्क प्री के जो मैंने मॉक दिया है उसका भी करूँगी और मेंस जो मैं दे रही हूँ IBPS PO का उसका भी करूँगी। तो मैं आपको बता देती हूँ जो फुल लेंथ मॉक है, जो मैंने जैसे कहा था आप लोगों को, वो मैं जैसे मैंने अगर कल दिया हो तो मैं उसका स्कोर आज आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। But due to some reasons मैं फुल मॉक नहीं दे पाई क्योंकि तीन घंटे का लगाकर चल लो उसे इतना इतना ज़्यादा उसमें टाइम लगना था। तो मैंने क्या किया, मैंने सेक्शनल दे दिए क्योंकि जो हम लोगों की प्रैक्टिस है उसमें कोई कमी नहीं आनी चाहिए। तो मैंने सॉरी सेक्शनल मॉक दिए मेंस के तो मैं उसी का स्कोर शेयर कर देती हूँ आप लोगों के साथ। और मैंने कमेंट पढ़े, उसमें लिखा हुआ, आप शेयर नहीं कर रहे मेंस के स्कोर नहीं कर रहे। तो मैंने कहा, चलो कर देती हूँ। तो फिर मैं आपको बताती हूँ, मैंने एक इंग्लिश का मेंस का दिया और एक उसका रीजनिंग का दिया। कल मैंने क्वांट का नहीं दिया क्योंकि बहुत कम टाइम था। मेरे करंट अफेयर्स की सिरदर्दी करंट अफेयर्स का बर्डन वो कम नहीं हो रहा तो मैं सीए करने में ही लगी हुई हूँ और फिर ऐसे में बाकी सब्जेक्ट्स के लिए टाइम कम निकल रहा है। बट अब मैंने मैनेज कर लिया है। अब मैंने सोचा है करंट अफेयर्स के लिए सिर्फ़ ढाई घंटे और उसके अलावा सब बाकी सब्जेक्ट्स के लिए। तो चलो मैं अपना स्कोर दिखाती हूँ आप लोगों को। तो देखो ये इंग्लिश का स्कोर है। सीधे मैं आपको यहाँ पर दिखाती हूँ। तो देखो 40 में से 20.75 रैंक 13 है परसेंटाइल 94 तो बच्चे देखो कितने कम है 208 और एक्यूरेसी 70 तो देख लो, मैंने अटेम्प्ट 27 किए थे, इसमें मेरे 8 इनकरेक्ट है। तो स्कोर आ गया मेरा वेयर इज़ माई स्कोर ये रहा 20.75 ओके अटेम्प्ट भी मैंने आपको बता दिए। तो ये है English main section of IBPS PO 2022 2022 अब मुझे आपको दिखाना है रीजनिंग का। तो एक कमेंट मैंने पढ़ा था, उसमें लिखा हुआ था, क्या रीजनिंग में बिना पजल किए हुए ट्वेंटी स्कोर लाया जा सकता है? ऑफ़ कोर्स यू कैन लेकिन आ, कोशिश ये रहे फिर जो बाकी सारे जो होंगे ना क्वेश्चन उसमें आपकी कमांड अच्छी होनी चाहिए। जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया डिस्टेंट डायरेक्शन हो गया वहाँ पर वो थोड़ी कोडिंग वे में पूछा जाता है डिस्टेंट डायरेक्शन ब्लड रिलेशन भी इवन थोड़ा लेंदी वे में पूछा जाता है तो और वो भी होती है क्रिटिकल रीजनिंग भी होती है तो वो आपको अच्छे से आना चाहिए सब कुछ तभी बीस मार्क्स लेकर आ सकते हो। और आज मैं आपको बताती हूँ ये जो मेरा 17.75 स्कोर है ना मैंने एक भी पजल नहीं की इसमें एक भी नहीं मैंने सिर्फ़ मिसलिनियस किए क्योंकि पजल करने लायक थी नहीं बनी नहीं रही थी वो। तो देखो ये छब्बीस सौ तैतीस बच्चों ने दिया है ये, और मैंने इसमें बीस अटेम्प्ट किए थे, मेरे पाँच गलत है। अब मैं आपको बताती हूँ मैंने अटेम्प्ट किया था, क्योंकि बहुत सारों को ये जानना होता है, अगर मैंने पजल नहीं की तो मैंने अटेम्प्ट किया क्या? तो वो मैं आपको दिखाऊँगी, ठीक है? तो सोल्यूशन वाले पेज पर जाती हूँ, और मैं से पहले री अटेम्प्ट मोड पर है ये, चलो ठीक है। तो देखो ये पहले मैंने क्रिटिकल रीजनिंग का किया था फ़र्स्ट ठीक है, थोड़ा सा मैं दूर कर लेती हूँ उसे। तो ये फ़र्स्ट मैंने क्रिटिकल रीजनिंग का किया, ये मेरा रॉन्ग हो गया। सेकंड भी क्रिटिकल रीजनिंग का था, ये सही था। उसके बाद जब मैं यहाँ पर आई तो ये थे मेरे वो दो स्टेटमेंट दी रहती है डेटा सफिशिएंसी जिसे हम कहते हैं। तो ये थे, इसके चार क्वेश्चंस थे तो चार में से मेरा एक इनकरेक्ट हो गया, ठीक है। और मतलब ये ना, पता है क्या, ये जो मैंने फ़र्स्ट वाला ऑप्शन किया, इससे पता तो लग रहा था, लेकिन एग्जैक्ट पता नहीं लग रहा था। तो मुझे लगा कहीं ना कहीं तरीके से पता तो लग रहा तो मैंने सिर्फ़ स्टेटमेंट फ़र्स्ट कर दिया, लेकिन ये दोनों की हेल्प से होना था। और उसके बाद यहाँ पर मैंने फिर से क्रिटिकल रीजनिंग किया, और क्रिटिकल रीजनिंग के ये यहाँ पर तीन थे लगातार तो तीन में से फिर मेरे दोनों ये गलत हो गए। ये देखो, ये दोनों मेरे रॉन्ग हो गए। और उसके बाद ये यहाँ पर मैंने ये किया डिस्टेंट डायरेक्शन कोडिंग वाले फॉर्म में था तो ये तीनों मेरे सही थे। उसके बाद ये मैंने यहाँ पर ये कोडिंग डिकोडिंग वाला जो है ये किया था, ये तो इजी था तो ये तो सभी का सही हो जाता। उसके बाद देखो थर्टी एट थर्टी नाइन में ये सिलोगिज्म थे, ये दो मैंने किए, थोड़े लेंदी वाले थे ये। उसके बाद फोर्टी थ्री में और फोर्टी फोर में एक आ, मतलब ठीक ठाक था ये, ज़्यादा वैसा नहीं था, करने लायक था। और 45 में एक ये था स्टेटमेंट दिया हुआ था और बताना था कौन सा आर्ग्यूमेंट स्ट्रॉन्ग लग रहा है, तो मैंने दोनों कर दिए थे, बट इसमें एक ही होना था। तो कुछ इस तरीके से मैंने अटेम्प्ट किया था ये, ठीक है। फिर अब आप देख लो, आप लोगों को कोई कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए, फिर आप लोग बाद में मत बोलना आप बताते नहीं हो कैसा क्या अटेम्प्ट करते हो। तो मैंने आपको बता दिया मैंने किस तरीके से अटेम्प्ट किया था। और आप देख सकते हो सारी मैंने पजल ही छोड़ी। ये वाली पजल तो मैंने इतनी बनाने की कोशिश की ना, इसका ब्लड रिलेशन, बट ये बना ही नहीं, बैठा ही नहीं एग्जैक्टली। और अब मैं आपको सीधे बता देती हूँ एसबीआई क्लर्क का स्कोर, क्योंकि एसबीआई क्लर्क भी है और कहाँ गया इसका जो मैंने दिया है ये है mock number mock number eight दिया है मैंने, और इसमें मैं अपना स्कोर दिखा देती हूँ मैं आप लोगों को। तो मॉक नंबर इसमें मेरा है सेवेंटी पॉइंट फाइव, रैंक है three one three, percentile ninety five है, एक्यूरेसी एटी एट है। अब मैं बता देती हूँ मेरा किसमें गलत है। मैंने इंग्लिश में ट्वेंटी एट किए, मेरे एट इनकरेक्ट हुए, ट्वेंटी स्कोर आया। क्वांट में मैंने ट्वेंटी नाइन किए, एक इनकरेक्ट, ट्वेंटी एट सही। रीजनिंग में ट्वेंटी सिक्स किए, एक इनकरेक्ट, ट्वेंटी फाइव मेरे सही, ठीक है। तो देख लो इंग्लिश में मेरा अठारह स्कोर आया है, क्वांट में twenty seven point seven five और रीजनिंग में twenty four point seven five. Overall अगर कंबाइन करोगे तो सेवेंटी पॉइंट फाइव मेरा स्कोर है। तो ये सारे जो मॉक टेस्ट थे इसका स्कोर मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दिया। और आज भी मैं सेक्शनल मेंस के ही मॉक दूँगी, फुल अभी मैं नहीं दे सकती। और हाँ, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग का आप लोगों ने बोला है इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बता दो, तो आज रात को मैं बैठूँगी आराम से, क्योंकि मैंने ना अभी डिस्क्रिप्टिव राइटिंग स्टार्ट नहीं किया है, तो मैं आज से सोच रही हूँ मैं आज रात से करूँ। तो जो जो लेटर के भी और जो दूसरा ऐसे होता है, जो जो मुझे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लगेंगे वो मैं पहले सारे नोट डाउन करूंगी और फिर मैं आप लोगों के साथ शेयर कर दूंगी वो कल या फिर परसों। बट मैं पक्का करूंगी क्योंकि मुझे भी करना है और ऑब्वियसली बात है अगर मैं कर रही हूँ तो फिर आप लोगों की भी मैं हेल्प करूंगी ही। तो चलो फिर आज की वीडियो में इतना था। फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो और कमेंट सेक्शन में लिखते रहो आप लोगों को और क्या जानना है, मैं और ऐसा क्या कर रही हूँ। मैं जो भी पढ़ रही हूँ दोनों मैं सबको शेयर कर रही हूँ, ऐसा कुछ भी छुपाने वाली बात नहीं है।